Hello friends, Unacademy defence Gurukul में आपका स्वागत है। तो आप लोगों ने न्यू स्पेस के बारे में सुना होगा। तो न्यू स्पेस रिसर्च बैंगलोर की एक कंपनी है जो कि HAL के कैट्स प्रोग्राम का हिस्सा है, यानी कि कॉम्बैट एयर टीमिंग सिस्टम का हिस्सा है, और इनके द्वारा डिफरेंट अनमैन्ड कॉम्बैट व्हीकल्स पर काम किया जा रहा है, जिसमें कैट्स अल्फा है, हंटर है, वॉरियर है, कैट्स इन्फिनिटी है। साथ ही साथ इनके द्वारा कुछ और अनमैन्ड सिस्टम बनाए जाते हैं जो कि ये आर्मी को भी ऑफर कर रहे हैं। हाल ही में इनके द्वारा एक नया रिवील किया गया जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। इन्होंने collaborative combat unmanned aerial system को शोकेस किया जिसका नाम अभिमन्यु है। तो ये basically critical low cost air operations को परफॉर्म करने में सक्षम है और ये मल्टीपल रोल के लिए डेजिग्नेट किए जा सकते हैं और एक ही मिशन में उनको परफॉर्म किया जा सकता है, चाहे ये इंटेलिजेंस के लिए हो, सर्विलेंस के लिए हो, रिकॉग्निसेंस के लिए हो, या फिर इनको एज अ डिकॉय यूज़ किया जाए, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर ऑपरेशंस में यूज़ किया जाए, या फिर इनसे डायरेक्टली काइनेटिक अटैक भी कराया जा सकता है। तो ये ग्राउंड ब्रेकिंग है और एक कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की कैपेबिलिटी को कई गुना बढ़ा देता है और मोस्ट लाइकली इसको टैक्टिकल इंटरडिक्शन रोल में और अटैक एरियल व्हीकल के रोल में इस्तेमाल किया जाएगा। तो इनके ऑपरेशंस को लेकर एक प्रमोशनल वीडियो रिलीज़ किया गया जिसमें ये कैसे ऑपरेट करेंगे इसका एक आइडिया देने की कोशिश करी गई। तो जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, ये किसी भी एयरबेस से ऑपरेट किए जा सकते हैं और उसके बाद सीमलेसली जो मैंड मदरशिप है उनके साथ ये कोलैबोरेट कर पाते हैं कॉम्बैट के लिए। तो यहाँ पर चार टाइप के अभिमन्यु को शोकेस किया गया। पहला अभिमन्यु कामिकाजे है जो कि काइनेटिक अटैक ड्रोन है, जो खुद जाकर दूसरे प्लेटफॉर्म से टकराकर अपने आप को ब्लास्ट करके उसे डिस्ट्रॉय करता है। दूसरा अभिमन्यु डिकॉय है जो कि एनिमी एयरक्राफ्ट को कंफ्यूज करता है, उसे मल्टीपल टारगेट्स देता है और मेन टारगेट्स को छुपाता है। तीसरा अभिमन्यु EW है जो कि इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर वेरिएंट है और एनिमी के इक्विपमेंट्स को जैम करने का काम करता है ताकि जो मैंड एयरक्राफ्ट है वो अपने वेपन्स को बेफिक्र होकर एनिमी एयरक्राफ्ट पर लॉन्च कर सके। बाकी एक अभिमन्यु ISR भी है, यानी कि इंटेलिजेंस, सर्विलेंस और रिकॉग्निसेंस वर्जन भी है, जो कि टारगेट को ट्रैक करता है, नज़र बना के रखता है और जो इंटेलिजेंस गैदर होता है उसको मदरशिप पर फीड करता है। तो ये कंबाइंड होकर जो एक मदरशिप है उसकी कैपेबिलिटी को कई गुना बढ़ा देती है और उसे सहूलियत देती है कि वो मल्टीपल टारगेट्स को ईजिली इंगेज कर सके। ये मल्टीपल मैंड एयरक्राफ्ट के सेम रोल परफॉर्म करने से काफ़ी ज़्यादा चीपर सॉल्यूशन है, तो लॉन्ग टर्म में ये सस्टेनेबल है, इसीलिए ये इतना ज़्यादा अट्रैक्टिव बन जाता है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि हमारी रिक्वायरमेंट है 42 स्क्वाड्रन्स को ऑपरेट करने की और उस गोल को हम अचीव कर पाएंगे इसकी पॉसिबिलिटी ऑलमोस्ट ना के बराबर दिखाई देती है।
तो ये जो सॉल्यूशंस हैं ये कम स्क्वाड्रन संख्या में भी हमारी स्ट्रेंथ को काफ़ी ज़्यादा मजबूत करेंगे। और future man unmanned teaming system ही है, ये स्टेल्थ से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। डेफिनेटली अगर आपकी मदरशिप स्टेल्दी है तो ये चेरी ऑन the top हो जाएगा, क्योंकि एनिमी को अंदाज़ा ही नहीं लगेगा कि ये ड्रोन ऑपरेट कहाँ से हो रहे हैं और मेन टारगेट है क्या। खैर, उस चीज़ को कम करने के लिए ये चार तरीके के ड्रोन जो हैं ये खुद ही कारगर हैं और एक 4.5 जनरेशन प्लेटफॉर्म को काफ़ी ज़्यादा कैपेबल बनाते हैं। खैर, इनका जो इम्प्लीमेंटेशन है ये कम से कम 5 से 10 साल ले सकता है, तो अभी ये प्रोजेक्ट काफ़ी ज़्यादा इनिशियल स्टेजेस पर है। बाकी नेटवर्क सेंट्रिक कैपेबिलिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी करनी पड़ेगी अगर प्रॉपर नेटवर्क सेंट्रिक ऑपरेशंस आपको परफॉर्म करने हैं इन अनमैंड एरियल व्हीकल के साथ, जो कि जैमिंग और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर जैसे ऑपरेशंस को परफॉर्म करेंगे। और फिलहाल के लिए हमारी जो नेटवर्किंग कैपेबिलिटी है ये बहुत ही लिमिटेड है। ऑल्दो ये बात ज़रूर अच्छी है कि इस फील्ड में काम ज़रूर किया जा रहा है। साथ ही साथ ये बात भी हम आपको बता दें कि मोस्ट लाइकली इन प्रोग्राम्स में जो मदरशिप रहेगी ये शुरुआत में LCA तेजस को ही बनाया जाएगा। बाकी इस वीडियो में अगर आप ध्यान से देखें तो जो एनिमी एयरक्राफ्ट है वो दिखने में J-10CE लगता है, जो कि पाकिस्तानी एयरफोर्स द्वारा ऑपरेट किया जाता है और even People Liberation Army air force द्वारा भी ऑपरेट किया जाता है। तो मोस्ट लाइकली दोनों थ्रेट के अगेंस्ट में यहाँ पर इफेक्टिवनेस को दिखाने की कोशिश करी गई है। खैर, ये देखने वाली बात होगी कि कैट्स प्रोग्राम के पैरेलल में ये अभिमन्यु प्रोग्राम कैसे एग्जीक्यूट होता है और अल्टीमेटली इस्तेमाल किया जाता है। बाकी इस वीडियो को ख़त्म करने से पहले एक काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम आपके साथ शेयर करना चाहेंगे। तो Unacademy का जो अनलॉक 25 ऑफर है ये आ गया है, जिसके अंतर्गत आप 25% सब्सक्रिप्शन अमाउंट पर सेव कर सकते हैं, चाहे CDS, AFCAT, CAPF के कोर्सेज हों, चाहे और कोई डिफेंस कोर्सेज हों। साथ ही साथ अगर आप एक साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो 3 महीना बिल्कुल फ्री मिलेगा। अगर आप 2 साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो 6 महीने बिल्कुल फ्री मिलेंगे। याद रखिए, यहाँ पर आपको अपने फेवरेट एजुकेटर का रेफरल कोड यूज़ करना है, जिसके बाद आपका ये ऑफ़र वैलिड हो जाएगा। याद रखिए, ऑफ़र लिमिटेड पीरियड के लिए है और ये सितंबर 30 तक ही वैलिड है। बाकी CDS का भी जो बैच कोर्स है ये चालू होने वाला है सफलता CDS 1 के नाम से, और ये बैच कोर्स सितंबर 28 से चालू है। तो आप इस बैच कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, ये मौका बहुत अच्छा है। 25% अपने सब्सक्रिप्शन अमाउंट पर सेव करते हुए आप इस बैच कोर्स का हिस्सा बन सकते हैं। साथ ही साथ NDA 2 2023 के रिजल्ट जो हैं ये आ गए हैं, और अगर आपने Unacademy के साथ तैयारी करी है तो डेफिनेटली डिस्क्रिप्शन में दिया गया फॉर्म ज़रूर भरें। याद रखिए, जितने भी लिंक्स हैं ये आपको डिस्क्रिप्शन में ही मिलेंगे। इसी बात पर इस वीडियो को हम ख़त्म करेंगे। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। जय हिंद।